36 गर में 15,000 सिक्षकों की भरती होगी, नीमित पदो पर सिक्षकों की भरती होने वाली है, सिक्षभाग ने विज्ञापन जारी किया है, व्यापम अब सिक्षकों के लिए परिक्षा लेगी, 26 मार्च से ओनलाइन आविदन शुरू कर दिये जाएंगे, सौरब सिंग 26 मार्च से ओनलाइन आविदन शुरू कर दिये जा सकते हैं, और 25 अपरेल तक यह ओनलाइन आविदन खुले रहेंगे, सबसे खास बात ही कि पिछले दिनों मुख्यमंतिरी ने 26 जनौरी को यह ऐलान किया था कि 36 गड़ में युवाओं के लिए जो सिक्षित विरोजगार ह 27 में हजारों की तादाद में पदलाएंगे, और आज मुख्यमंतिरी ने एक बार फिर से बड़ी गोश्रा की है, और 15 हजार से ज़्यादा जो सिक्षक हैं, नीमित सिक्षक हैं, वो बरती किये जाएंगे, व्यापम इसकी परिक्षा लेगी, और सबसे खास बात ही है कि इस संका हैं, उसे समदिश्ट सिक्षक मांगेगे हैं, खास कर जो अब पिछली दूनों ये बात हो रही थी कि 36 सरकार जो है कहां से रोजगार लाएगे, किस तरीके से यहां की जो सिक्षित जो बिरजगार हैं, उनको किस तरीके से रोजगार देगी, तो यह 36 सरकार का बड़ा हो रही, इससे पहले काफी समय पहले 2007 और 2008 की बीच ये परिक्षा होई थी, सिक्षा कर्मी अभी तक चला रहे थी, इससे पहले सविलियन हुआ था, बीजेपी सरकार ने पिछले दिनों सविलियन किया था, और ये 15,000 की बरती फिरती हो रही है, निश्चित रुप से जो र विपक्ष में रहते वें कॉंग्रेस में मुद्धा उठाया करती थी कि सिक्षो कोई कमी है, स्कूल बधाल है, ऐसे में अब ये एक बड़ा फैसला है सरकार की तरफ से, सरकार 26 मार्ज से ऑनलाइन आविदान शुरू करने जा रही है, सिक्षभा की माद्यम से 15,000 सिक्षो क कि एक साथ भरती होगी